कि दोस्तों नमस्कार मैं मिर्तिन जय आपका स्वाकत करता हूं हमारे इस चैनल सतिक बदामर्च में और गोल्ड से रिलेटेट वीडियो जो हैं हम आप लोगों के लिए लाते रहते हैं तो लगबग पिछले कल का मार्केट बंदी था सटेटे संडे बंद रहता है तो आज सोंबर का जो मार्केट है वो हम आपके सामने लाने वाले हैं कि क्या रिट पे रहा और कैसे रहा गोल्ड का बाजार तो आज आपने देखा कि लगबग हमारे इंडिया में सेयर मार्केट का का काफी उतार चठाव रहा और लगबग 1500 प्लस पॉइंट गिर के बिए सी और 500 पॉइंट गिर के ने सी जो है वो बंद हुआ है तो इन सब का असर भी गोल्ड पे मार्केट पे पढ़ता है असर होत इसको सेफ इन्वेस्मेंट के तोर पे देखते हैं खासकर गोल्ड को और डॉलर के भाव में भी आज ब्रोत्री हुआ और रुपे हमारा के भाव में कमी हुई है यहनि 19 पैसे आज जो डॉलर के प्रती हमारा जो रुपिया है वो नीचे गिर के बंद हुआ है तो यह सब का भी असर है गोल्ड पे तो गोल्ड का जो मार्केट रहा आज वो 255 रुपे बढ़कर बंद हुआ और 44,431 रुपे 10 ग्राम का जो भाव है वो आज का है इस रेट पे यह जो है चीज बंद हुआ है पिछले कारिवारी में यानि पिछले जब यह मार्केट खुला ता सुक्र उसमें भी थोड़ा तेजी मिला है और 80 रुपे बढ़कर यह बंद हुआ है यानि आज जो पर केजी जो हुआ है वो 64,793 प्रती कीलो ग्राम यह बंद हुआ है पिछले जो कारवार का दिन था उसमें यह 44,730 रुपे पे बंद हुआ था तो यह चांदी का भाव था क्यों 32% की तेजी आई है और चांदी में जो है वो माइनस मतला समझे तो ज्यादा प्लस नहीं है मकर 80 रुपे आप एवरेज निकाल सकते हैं 80 रुपे पे जाके एवरेज पे वो बंद हुआ है तो यह मार्केट का नतीज़ा है और यह थोड़ा सा भी अप एंडाउन होगा क्यो जो बैठक होने वाला है 25-26 तारीक को जो यह होगा फेडरल बैंक का तो उसमें जो रेट यह कुछ जो डिसीजन होती है उसका असर आपके गोल्ड पे पड़ेगा इस वज़े से अभी जो प्राइस है वो अंसर्टन है अभी आप जा रहा है कभी टाउन जा रहा है मगर करते हैं यह बढ़ेगा ही कम नहीं होगा मित्रो ऐसे भी साजीवादी का सीजन है और गोल्ड का